Johnny Lever India के one of the most comedian actor में से एक हैं। इनकी शानदार एक्टिंग की वजह से johnny lever इंडिया के करोड़ों दिलों पर राज करते हैं। दोस्तों, आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम बात करेंगे johnny lever की लाइफस्टाइल के बारे में। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप भी johnny lever के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को जल्दी से कर दीजिए लाइक और वीडियो को पूरा देखने से पहले कोई भी कमेंट ना करें। दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है 14 अगस्त 1957 को कानीगिरी प्रकाशम डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश में जब johnny lever का जन्म हुआ। इनका पूरा नाम John Prakash Rao Janumala है। johnny lever एक क्रिश्चियन फैमिली में पैदा हुए। johnny lever अपनी परवरिश मुंबई में पाई, जिसकी वजह से जॉनी हिंदी, मराठी, इंग्लिश और तेलुगु को अच्छी तरह जानते थे। दोस्तों, अब बात की जाए johnny lever के करियर के बारे में तो johnny lever एक गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे, जिसके वजह से जॉनी लेवर 7th standard तक की पढ़ाई की। जॉनी 7th होने के बाद कोई काम करना चाहते थे, क्योंकि johnny lever के फादर बहुत छोटी उम्र में ही मृत्यु हो गई थी, जिसकी वजह से जॉनी को काम करना ज़रूरी था, क्योंकि जॉनी घर के बड़े भी थे। johnny lever स्कूल की पढ़ाई छोड़कर मुंबई के सड़कों पर बॉलीवुड स्टार्स की मिमिक्री करते थे और जब लोग जमा हो जाते थे तो उन्हें पेन सेल करके अपना गुजारा करते थे। johnny lever बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ की मिमिक्री बहुत कमाल की करते थे, जिसकी वजह से लोग इनकी मिमिक्री को देखकर हैरान रह जाते थे। दोस्तों, johnny lever की कहानी को आगे बताने से पहले अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हो तो एक वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वो वीडियो ज़रूर जाकर देखें। इस तरह johnny lever मिमिक्री करके अपना गुजारा और अपनी फैमिली का गुजारा करते थे। और इसी बीच johnny lever को हिंदुस्तानी लेवर लिमिटेड में एक स्टेज शो का लिए बुलाया गया, जहां पर johnny lever कुछ सीनियर ऑफिसर की मिमिक्री कर रहे थे। वहां के ऑफिसर्स ने इनकी शानदार मिमिक्री को देखकर इनको कहा कि ये जॉनी राव नहीं बल्कि ये johnny lever हो सकता है। johnny lever ने इसी नाम को अपने नाम के साथ जोड़ लिया। उसके बाद Johnny Lever stand up comedy करने लगे, जहां से johnny lever को एक अच्छी पहचान मिली। उसके बाद 1981 को Johnny Lever Hindustani Lever limited company को छोड़ दिया और उन्हें दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज़ में जाकर परफॉर्मेंस करने का मौका मिला। 1982 में johnny lever एक स्टेज शो में अमिताभ बच्चन के साथ स्टेज शो कर रहे थे और johnny lever को उसी वक्त सुनील दत्त ने देख लिया और उसी वक्त सुनील दत्त की पहली फिल्म दर्द का रिश्ता में फिल्म ऑफर किया गया। उस फिल्म से आज तक johnny lever ने 350 फिल्म में काम किया है और इन्हें बेस्ट कॉमेडियन एक्टर का अवार्ड भी मिला है। दोस्तों, ये रही johnny lever की सक्सेस लाइफ जर्नी। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक आपको दिया गया है वो वीडियो ज़रूर जाकर देखें और नेक्स्ट वीडियो आप किस पर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।